हेलो माय डियर फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel SBSV Academy में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है।
दोस्तों, आज हम आपको कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक की थ्योरी क्लास के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, कंज्यूमर Electronics में हमारा आज लेसन वन है। चलिए दोस्तों, तो हम शुरू करते हैं ये वीडियो।
दोस्तों, हमारा लेसन वन है ऑडियो सिस्टम। ऑडियो सिस्टम में सबसे पहले हम बात करेंगे माइक्रोफोन की। तो दोस्तों, इसमें क्या होता है, माइक्रोफोन एक इलेक्ट्रो एकॉस्टिक ट्रांसड्यूसर है जो साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। दोस्तों, जो माइक्रोफोन है वो एक वैद्युत ध्वनि ट्रांसड्यूसर है जो कि साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। जो साउंड एनर्जी होती है दोस्तों, उसको वो इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। यह साउंड प्रेशर परिवर्तनों को समान फ्रिक्वेंसी व फेज की इलेक्ट्रिक वेव में परिवर्तित करता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ माइक्रोफोन। सबसे पहले माइक्रोफोन का टाइप होता है कार्बन माइक्रोफोन। दोस्तों, सबसे पहले हम इसके डायग्राम को समझ लेते हैं, उसके बाद कार्बन माइक्रोफोन के बारे में बताएंगे। दोस्तों, इस डायग्राम में सबसे पहले बात करते हैं साउंड वेव इनपुट। यहाँ से दोस्तों इनपुट दी जाती है। उसके बाद ये हो जाता है प्रोटेक्टिव कवर, मेटल डायग्राफ, ये दोस्तों वाशर है, फिर ये मेटल पिस्टन है, ये fine carbon granules, electric output, और दोस्तों यही सभी चीज़ें दी गई। और यहाँ पर दोस्तों ये बैटरी लगी हुई है, यहाँ से हम आउटपुट प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार ये कार्बन माइक्रोफोन की संरचना का डायग्राम हो गया। अब दोस्तों हम बात करते हैं कार्बन माइक्रोफोन के बारे में। जब कार्बन के कण एक कोर में बंद रहते हैं और इसमें साउंड वेव का प्रेशर पड़ता है तो कण का रेजिस्टेंस चेंज होता है। यदि इन कणों के सीरीज में एक बैटरी तथा लोड रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया जाए तो लोड में परिवर्तन करंट और वोल्टेज उत्पन्न होता है जो ध्वनि तरंगों के समानुपाती होता है। अब दोस्तों हम इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करते हैं। दोस्तों जो कार्बन माइक्रोफोन होता है उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं दोस्तों, इसके बारे में हम बात करेंगे। इसमें क्या है, नंबर एक मेरी प्रॉपर्टीज़ दी गई है, यह मैकेनिकल रूप से मजबूत होता है। दोस्तों जो हमारा कार्बन माइक्रोफोन होता है वो मैकेनिकल रूप से मजबूत होता है। और दोस्तों दूसरी प्रॉपर्टीज़ क्या दी गई है, ताप और नमी से आसानी से प्रभावित हो जाता है। जो दोस्तों हमारा कार्बन माइक्रोफोन होता है वो ताप और नमी से आसानी से प्रभावित हो जाता है। और हमारे तीसरे नंबर की प्रॉपर्टीज़ है, यह छोटा और सस्ता होता है। नंबर चार, यह टेलीफोन तथा छोटे रेडियो सेट में उपलब्ध होता है।
दोस्तों, अब हम बात करेंगे डायनेमिक और मूविंग कॉयल माइक्रोफोन। दोस्तों, सबसे पहले हम इसकी संरचना के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, इसमें कहा गया है, इस माइक्रोफोन के मुख्य भाग मैग्नेट, डायाफ्राम और कॉयल आदि होते हैं। इस माइक्रोफोन के मुख्य भाग मैग्नेट, डायाफ्राम और कॉयल आदि होते हैं। दोस्तों, जो हमारा डायनेमिक और मूविंग कॉयल माइक्रोफोन होता है उसके मुख्य भाग मैग्नेट, डायाफ्राम और कॉयल होते हैं। माइक्रोफोन में एक एल्यूमिनियम या कॉपर की कॉयल एक प्रबल मैग्नेट के पोल्स के मध्य रखी जाती है। जो दोस्तों एल्यूमिनियम या कॉपर की जो कॉयल होती है वो एक प्रबल मैग्नेट, मैग्नेट मतलब चुंबक के पोल्स के मध्य रखी जाती है। ठीक है दोस्तों, और कॉयल मजबूती से डायाफ्राम से जुड़ी होती है। डायाफ्राम एक पतली सीट से निर्मित किया जाता है। डायाफ्राम के बाहरी किनारों के चारों ओर से फ्रेम से अच्छी तरह से कसे होते हैं। जो चुंबक होती है वो डायाफ्राम से, जो डायाफ्राम के फ्रेम होते हैं उससे अच्छी तरह से कसी होती है। अब दोस्तों, इसकी संरचना का चित्र दिया गया है, मूविंग कॉयल माइक्रोफोन की संरचना का चित्र दिया गया है। दोस्तों, इसमें क्या है दोस्तों, इसमें सबसे पहले बात करेंगे इनपुट साउंड वेव की। और दोस्तों, यहाँ से प्रोटेक्टिव कवर होता है, ये होता है डायाफ्राम। दोस्तों, ये यहाँ पर डायाफ्राम होता है। ये दोस्तों पोल्स पीस होते हैं, ये सिल्क क्लोथ्स होता है, ये ट्यूब होता है। दोस्तों, ये स्प्रिंग लगी हुई है, यहाँ पोल्स पीस होते हैं। दोस्तों, ये देखो चुंबक है, प्रबल चुंबक। ठीक है दोस्तों, मूविंग कॉयल माइक्रोफोन की संरचना का डायग्राम हो गया। दोस्तों, अब इसकी वर्किंग के बारे में बात करेंगे। इसकी वर्किंग दोस्तों क्या होती है हम बताएंगे आपको। यह माइक्रोफोन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। दोस्तों, ये जो हमारी मूविंग कॉयल माइक्रोफोन होती है यह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। और दोस्तों, इसमें आगे कहा गया है, चुंबकीय सिद्धांत के अनुसार जब किसी कुंडली के चुंबकीय क्षेत्र में गति कराई जाती है तो कुंडली से बद्ध मैग्नेटिक फ्लक्स में परिवर्तन होता है। और दोस्तों, इसमें आगे कहा गया है, एक साउंड वेव माइक्रोफोन के, के डायाफ्राम से टकराती है तो डायाफ्राम में वेव के कारण कंपन होने लगता है। डायाफ्राम से जुड़ी कॉयल वाइब्रेशन के कारण मैग्नेटिक फील्ड में मूव करती है, है जिसके बाद कॉयल में इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न होती है। इस इंड्यूस्ड करंट में परिवर्तन कॉयल की गति के अनुसार होता है। यह करंट माइक्रोफोन पर उपलब्ध टर्मिनल से प्राप्त कर एक कपलिंग ट्रांसफार्मर द्वारा एम्पलीफाई दी जाती है। दोस्तों, इसमें कहा गया है, यह जो माइक्रोफोन होती है वह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। यह चुंबकीय सिद्धांत के अनुसार जब किसी कुंडली से चुंबकीय क्षेत्र में गति कराई जाती है तो कुंडली से बद्ध मैग्नेटिक फ्लक्स में परिवर्तन होता है। दोस्तों इसमें कहा गया है, ठीक है दोस्तों, और इसमें दोस्तों आगे कहा गया है जब साउंड वेव माइक्रोफोन के डायाफ्राम से टकराती है, जो इसकी साउंड वेव होती है जब माइक्रोफोन के डायाफ्राम से टकराती है तो डायाफ्राम में वेव के कारण कंपन होने लगता है। दोस्तों जब हमारी साउंड वेव है माइक्रोफोन के डायाफ्राम से टकराएगी तब डायाफ्राम में वेव के कारण कंपन होने लगता है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों डायाफ्राम में वेव के कारण कंपन होने लगता है। ठीक है दोस्तों, अब जब डायाफ्राम से जुड़ी कॉयल वाइब्रेशन के कारण मैग्नेटिक फील्ड में मूव करती है, तो दोस्तों डायाफ्राम में तो कंपन होने लगा है और उसके कारण मैग्नेटिक फील्ड में मूव करती है। ठीक है दोस्तों, जिसके बाद कॉयल में इंड्यूस करंट उत्पन्न हो जाती है। दोस्तों कॉयल में इंड्यूस करंट उत्पन्न हो जाती है। इस इंड्यूस करंट में परिवर्तन कॉयल की गति के अनुसार होता है। दोस्तों इस इंड्यूस करंट में परिवर्तन कॉयल की जो गति होती है उसके अनुसार होता है। ठीक है दोस्तों, यह करंट माइक्रोफोन पर उपलब्ध टर्मिनल से प्राप्त कर एक कपलिंग ट्रांसफार्मर द्वारा एम्पलीफायर से जोड़ दी जाती है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद दोस्तों हम इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात कर लेते हैं। हमारे नंबर एक की प्रॉपर्टीज़ दी गई है, यह माइक्रोफोन बहुत अधिक सेंसिटिव होता है। जो हमारा मूविंग कॉइल माइक्रोफोन होता है बहुत अधिक सेंसिटिव होता है या बहुत सस्ता होता है। इसे एक्सटर्नल बाइसिंग की आवश्यकता नहीं होती है। जो हमारा मूविंग कॉइल माइक्रोफोन होता है इसे एक्सटर्नल बाइसिंग की आवश्यकता नहीं होती है। और इसमें दोस्तों नंबर चार की है, इस पर एटमॉस्फेयर का कोई प्रभाव नहीं होता है। इसकी सेंसिटिव तीस माइक्रो वोल्ट्स होती है। एस एन आर मतलब साउंड नॉइस रेशियो इसकी थर्टी डेसिबल होती है, तीस डेसिबल होती है। इसका डिस्टॉर्शन लेस देन पाँच परसेंट। दोस्तों अब हम आगे बात करते हैं लेवल ईयर माइक्रोफोन की। यह क्या होता है दोस्तों? यह छोटा मूविंग कॉइल माइक्रोफोन है जिसे व्यक्ति अपने शरीर की गर्दन पर लटका सकता है। स्टेज शो के समय, आर्टिस्ट के समय माइक्रोफोन यूज करते हैं या गर्दन पर या कपड़े के किसी भाग पर लटका सकते हैं। इस प्रकार माइक्रोफोन का प्रयोग वहाँ होता है जहाँ व्यक्ति इधर उधर गति करता है। जैसे दोस्तों यूट्यूब हो गया या कोई सेमिनार हो गया, वहाँ पर इस माइक्रोफोन का यूज करते हैं। और दोस्तों ये लेवल ईयर माइक्रोफोन का डायग्राम दिया गया है। दोस्तों ये चिमटी जैसे क्लिप होती है, ठीक है दोस्तों, इसको कॉलर पर लगा सकते हैं और आप इसमें बोलेंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।